दुनिया में हद से जादा किसी पर निर्भन ना रहें, क्योंकि जब आप किसी की चाया में होते हैं, तो आपको अपनी परचाई नजर नहीं आती, खामोसी किसी इनसान की कमजोरी नहीं, उसका बड़पन होता है, वरना जिसको सहना आता है, उसको कहना भी आता है, हम उस जम नूटता है या दुनिया बड़ी जालिम है दिल से फंसाती है दिमाग से लूटती है जिन्होंने आपका संगर्ष देखा है वही आपके संगर्ष की कीमत जानते हैं नई तो औरों के लिए आप तो सिरिफ किस्मत वाले हैं दोबारा गर्म की हुई चाय और समझावता किया किसे ने सची कहा है वो इनसान आपका मोल नहीं समझ पाएगा जिसके लिए आप हमेशा हाजिर रहते हैं मैंने कई बार सुना है कि तारीफों के पुल की नीचे मतलब की नदी बहती है ठोकर इसलिए नहीं लगती कि इनसान गिर जाए ठोकर इसलिए लगती है कि इनसान समल जाए आवकास से बड़ी दिखावे इंसान को कर्ज में डुवो देते हैं मीलो का सफर एक पल में बरबाद हो गया जब अपनोंने कहा कहो कैसे आना हुआ गुटन क्या होती है ये उस बच्चे से पूछे जो काम करता है रोटी के लिए खिलाउने की दुकान पर अजीद दस् किये हद से ज़्यादा समझदारी जीवन का मज़ा बिगार देती है ठोकर वही सक्स्त खाता है जो रास्ते का पत्थर नहीं उठाता ना मैं गिरा ना मेरी उमीदों के मिनार गिरे पर कुछ लोग मुझे गिराने में कई बार गिरें मिट्टी का मटका और परिवार की कीमत सिर्फ बनाने वाले को ही पता होती है तोड़ने वाले को नहीं अगर आप सही हैं तो कुछ भी साबित करने की कोशिस मत करो बस सही बने रहो गवाही खुद वक्त देगा जो हो गया उसे सोचा नहीं करते जो मिल गया उसे खोया नहीं करते हासिल उन्हीं के होती है जो वक्त और हालात पर रोया नहीं करते बीता हुआ कल तुम्हारे दिमाख में है और आने वाला कल तुम्हारे साथ है भगवान से नहीं अपने गलत कर्मों से डरना चाहिए क्योंकि भगवान तुमाफ कर देंगे लेकिन कर्म कभी माफ नहीं करता जो किया है उसका फल जरूर मिलेगा खुसी के लिए काम करोगे तो कभी खुसी नहीं मिलेगी लेकिन खुस होकर काम करोगे तो खुसी के साथ सफलता भी मिलेगी अगर आप जीवन में आराम चाहते हैं तो कुछ परिसानियों का सामना जरूर करना होगा अगर तुम हद से जादा अच्छे बनोगे तो लोग तुमें बेवकूफ समझेंगे जब चलना नहीं आता था तब कोई गिरने नहीं देता था अब चलना आ गया है तो हर कोई गिराने में लगा है जो सुख में साथ दे वो रिष्टे होते हैं और जो दुख में साथ दे वो फरिष्टे होते हैं मैंने गीता में पढ़ा था सरीर मर जाता है पर आत्मा जीवित रहती है लेकिन आज कल अकसर हम देखते हैं कि सरीर तो जीवित है पर आत्मा मर चुकी है जिन्दगी में सारा जगड़ा ख्वाईसों का ही होता है ना तो किसी को गम चाहिए और ना ही किसी को कम चाहिए मैं अपनी जिन्दगी में थोड़ी सी मुसीवत चाहता हूं इस दुनिया की भीड में मेरा अपना कौन है मैं ये देखना चाहता हूं अपना अच्छा वक्त उनको ही दो जो बुरे वक्त में आपके साथ थे बस आपको अपने कदमों पर भरोसा होना चाहिए क्योंकि इस दुनिया को तो राह में रोडा अटकानी की आदत है तन जितना घूमता रहे उतना स्वास्त रहता है और मन जितना इस्थिर रहे उतना इस्वास्त रहता है अकेले चलने वाले घुमंडी नहीं होते वो दरासर हर काम में अकेले ही काफी होते हैं ये कड़वा है मगर सच है किसी भी बैक्ति को ज़्यादा सुधारणी की कोसिस करोगे तो वह आपका दुस्मन बन जाएगा अच्छा हुआ बड़ा जल्दी बदल गए तुम वरना मेरी उमीदे बढ़ती जा रही थी सासे इतनी कीमती है और इंसान इनकी कीमत फिजूल की ख्वाईसों में लगा रहा है जरूरी नहीं हमेशा बुरे कर्म की वज़े से आपको दर्द सहने को मिले कई वार हस से जादा अच्छा होनी की भी कीमत चुगानी पड़ती है अपनी कीमत उतनी रखिये जो अदा हो सके अगर अनमोल हो जाओगे तो तनहा हो जाओगे कभी किसी की भावनाओं के साथ मत खेलो हो सकता है आप एक खेल जीत जाएं पर याप पक्का है कि आप उसे इंसान से हमेशा के लिए हार जाओगे मुझे गिरते हुए पत्तों ने ये समझाया बोज बन जाओगे तो अपने भी गिरा देंगे लोगों का ध्यान हमेशा आपकी इंकम और पत पर रहेगा आपकी मेहनत पर नहीं किसी को कुछ कहने से पहले एक बार जरूर सोच लेना कि वही सब्द अगर आप से कोई कहे तो आपको कैसा महसूस होगा हिर्दय से अच्छे लोग बुद्धिमान होने के बावजूद भी धोखा खा जाते हैं क्योंकि वो दूसरों को भी हिर्दय से अच्छे होने का विश्वास कर बैड़ते हैं करवी सच्चाई बोल देने वाले लोग जोटा दिलासा देने वाले लोगों से लाग गुना अच्छे होते हैं सच्चाई ये नहीं है कि इनसान बदल जाते हैं सच्चाई ये है कि नकाव उतर जाते हैं सबसे सची चीज मौत है और सबसे जूटी चीज लोगों से उम्मीद है निरास बैक्ति बीते हुए समय के वारे में सोंचते हैं और चिंतित बैक्ति भविस्ट के वारे में और सांत चित बैक्ति वर्तमान में रहता है दिल पे ना लीजिए अगर कोई आपको बुरा कहे ऐसा कोई नहीं है जिसे हर सक्स अच्छा कहे मत करना भरोसा गैरों पर क्योंकि जब चलना हां तुम्हें अपने ही पैरो पर जो इंसान अपने निंदा सुन लेता है वो असारे संसार पर बिजय प्रात कर लेता है पीठ हमेशा मजबूत रखनी चाहिए क्योंकि साबासी और धोखा दोनों पीठ से ही मिलते हैं तूटने का मतलब खत्म होना नहीं होता कभी-कभी तूटने से जिंदगी की नहीं सुरुवात होती है जूट इसलिए भिग जाता है क्योंकि सच खहिदने की सबकी आवकात नहीं होती सेर भी फस जाते हैं कुत्तों की जाल में जब अपने सामिल हो दुस्मन की चाल में जवाब तो हर बात का दिया जा सकता है मगर अफसोस जो रिष्टों की एहमियत ना समझ पाएं वो सब्दों की क्या समझेंगे आज की लोगों के विचार कुछ इस परकार हो गए है कोई रो रहा है तुसे रोने दो अपना क्या जाता है अगर कोई हस रहा है तुपता करो इतना खुष कैसे रहता है कोई भी आदत इतनी बड़ी नहीं है जिसे आप छोड़ नहीं सकते बस अंदर से एक मजबूत फैसली की जरूरत है जो बीत गया उस पर बाद मत कीजिए और जो वक्त बचा है उसे बरबाद मत कीजिए